आमिर खान की लाल सिंह चड्ढा पहले ही रिलीज के लिए पोस्टपोन हो चुकी है। कई बार इस फिल्म की रिलीज डेट चेंज हो चुकी है और अब इस फिल्म को लेकर ऐसी खबर आ रही है जिसे कह सकते हैं कि ये फिल्म रिलीज होने से पहले मुसीबत में पड़ सकती है, खटाई में पड़ सकती है। इस फिल्म को बॉयकॉट करने के नारे लग सकते हैं, साथ ही फिल्म में सेंसर बोर्ड कट्स भी दे सकता है। वैसे तो आमिर खान अपने सारे प्रोजेक्ट्स को बहुत ही ज़्यादा कॉन्फिडेंशियल रखते हैं, लेकिन लाल सिंह चड्ढा को लेकर एक सीक्वेंस की खबर आ रही है कि इस फिल्म में एक सीक्वेंस है जो कंट्रोवर्शियल है। सबसे बड़ी बात, इस कंट्रोवर्सी पर आज तक फिल्म मेकर्स फिल्में बनाने से कतराते रहे हैं। इसी टॉपिक का एक छोटा सीक्वेंस इस फिल्म में रखा गया है। जाहिर सी बात है, आमिर खान की फिल्म लाल सिंह चड्ढा फॉरेस्ट गंप पर आधारित है। हालांकि आमिर खान ने इस फिल्म को इंडियन वे में बताया है और आज़ादी के बाद इंडिया के बारे में और इंडिया आज़ादी के बाद कैसा था ये इस फिल्म में दिखाया जाएगा। इसी फिल्म में कह रहे हैं कि एक सीक्वेंस में बाबरी मस्जिद वाला भी सीक्वेंस है और उसके बाद उसका असर आमिर खान के किरदार पर क्या होता है, उसका रिएक्शन क्या होता है, ये सब इस फिल्म में बताया जाएगा। जब से ये खबर आई है तब से सभी तरफ यही बात हो रही है कि आमिर खान ने क्या इस सीक्वेंस को अच्छे से हैंडल किया होगा, क्योंकि ये टॉपिक वैसा ही है जैसा कश्मीर का मुद्दा है, यानी कि इधर और उधर दोनों तरफ राय जो है वो बराबरी की है। यही कारण है कि इस तरह के मुद्दों पर फिल्म मेकर्स फिल्में बनाने से बचते हैं या इस तरह के मुद्दों को अपनी फिल्मों में भी डालने से बचते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि रिलीज से पहले दिक्कत आ सकती है या फिर कट्स लग सकते हैं। बावजूद उसके आमिर खान ने इस सीक्वेंस को अपने फिल्म में रखा है, तो ये सोचने वाली बात है कि आमिर खान की इस फिल्म की रिलीज कहीं खटाई में तो नहीं पड़ेगी, और वो भी तब जब देश में माहौल रिलीजन्स को लेकर कैसा चल रहा है हम सब देख रहे हैं। मस्जिदों में खुदाई हो रही है और कहा जा रहा है कि वहां पर शिवलिंग है। ताजमहल के रहस्यमय कमरों को खोलने की बात की जा रही है। ऐसे में क्या बाबरी मस्जिद वाला जो सीन है लाल सिंह चड्ढा में, क्या आमिर खान उसे जस्टिफाई कर पाएंगे? वैसे आमिर खान बतौर एक्टर के साथ साथ एक अच्छे, बेहतरीन और एक्सपीरियंस्ड फिल्म मेकर भी हैं, तो हम समझ सकते हैं कि उन्होंने इस टॉपिक को अगर अपनी फिल्म में लिया है तो सोच समझ कर लिया होगा और इस इशू को बहुत ही ढंग से टैकल किया होगा कि किसी की भी भावनाओं को ठेस नहीं पहुंचे।